बीबीसी उर्दु की प्रोग्राम सेर्बीन में खुशाम दीद हमारे लंडन स्टूडियो से मैं हूँ आलियनास की मुंताज साइंस्तान प्रोफेसर स्टीवन हौकिंग पे 75 बरस के हो गए कहते हैं कि सदर ट्रॉम्प का पारिस माहूलियाती मौाहिदे से निकलना दुनिया के लिए तबाह कुन है इटली की हुकूमत ने खबरदार किया है कि अगर खैक गानूनी तोर पर आने वाले तारिकी ने वतन को न रोका गया तो वो अपनी बंदरगाहें बंद कर देगा हमारे जो यंग सदर जो भी उनकी फैथ है हम उनको सिखाएं कि अशली नोबडी हैस यू मशूर बरतानवी साइंसदान स्टीवन हौकिंग ने खबरदार किया है कि आलमी हिद्ध या जमीन की गर्माईश तबाही के उस देहाने के गरीब है जहां से वापसी नामुम्किन हो जाती है अपनी 75 वी सालगेरा के मौके पर BBC नियूस से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आबो हवा के पारिस मौाहिदे से अमरीकी सदर ट्रॉम्प के निकलने का फैसला दुनिया को इस देहाने में धहकेल सकता है जिससे जमीन पर तेज़ाब बरसने लगेगा प्रोफेसर हौकिंग 21 वरस की उमर में एक आसाबी मर्स का शिकार होकर हाथों पैरों से माजूर हो गए थे अलबता उनका दिमाग अब भी पूरी तरह फाल है और वो कंप्यूटर की मदद से अपने नज़रात पेश करते हैं पीबी सी के साइंस के नाम अनिगार पल्लब घोश की रिपोर्ट उमर आफरीदी पेश कर रहे हैं जब मैं 21 साल का हुआ तो मुझे बताया गया कि मेरे पास जिन्दा रहने के लिए दो तीन बरस और हैं अब 54 बरस बाद मैं जईफ और वीलचर पर तो हूँ स्टीवन हौकिंग ने अपनी 75 वी सालगिरा गुजशता रोज मनाई मगर ये दोर जिदो जहत से भरपूर रहा जिसमें मुझे मेरे घरवालों, रुफगा एक कार और दोस्तों की मदद और हमायत हासिल रही उनकी जिन्दगी और साइंस के लिए उनके खिदमात पर उन्हें खराजे तहसीन पेश करने की गरस से कैमरी यूनिवरसिटी में तकरीब का इनकाद किया गया था इनका वरसा वो साइंसदान हैं जिनोंने इनसे तहरीक पाई इनकी तादाद हजारों में है आज भी तल्बा इनसे तहरीक हासिल कर रहे हैं आज दस और आठ बरस के बच्चे हैं जो स्टीफन और इनके काम के बारे में पढ़ रहे हैं और इनहीं में से कोई मस्तक्बिल का आइंस्टाइन होगा बीबीसी न्यूज से खुसूसी गुफटुकु में प्रोफेसर हौकिंग ने इनसान समयत जमीन पर बसने वाली मखलुकात के मुस्तक्बिल पर तश्वीश का इजहार किया आबो हवा के पैरिस महाइदे से सदर टरम्प के निकलने के फैसले पर आप क्या कहते हैं और जमीन के मुस्तक्बिल पर इसका क्या असर होगा हम आलमी हिद्द के उस दहाने के करीब हैं जहां से वापसी नामुम्किन हो जाती है ट्रम्प का फैसला जमीन को उस धाने में धखेल सकता है जहां जमीन का दरजाए हरारत जोहरा सेयारे की तरह धाई सो सेंटी ग्रेड तक बढ़ जाएगा और गंधक के तैजाब की बारिश होने लगेगी स्टीवन हागिंग के तीन बच्चे हैं उनकी बेटी लूसी के बकौल उनकी जिन्दगी सब के लिए मशहले रा है फिपलिफलिफ वो लोग जो हकीकतन मुश्किल हालात का शिकार रहे हैं वो उनकी जिन्दगी में अपने लिए इस्तकामत और साबित का कोई न कोई पहलो ढून निकालते हैं और ये कि किस तरह उन्होंने इनी मुश्किलात के बावजूद इतना अर्फा मकाम हासल किया उनके नजरियात ने काइनात के बारे में हमारी आगही को बदला मगर इस से कहीं ज्यादा काबल सताइश उनका अज्म और इन्सानियत है पलब खोश की रिपोर्ट प्रफेसर स्टीवन हौकिंग की खेर मामूली जिन्दगी साइंसी खिदमात और नजरियात पर मज़ीद गुफटगों के लिए इस वक दिली स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं इंजिन साइंस्टान गोहर रजा गोहर रजा साथ सेर्बीन में खुशाम दीद स्टीवन हौकिंग का नाम हम सबने सुना है एक साइंस्टान की हैसित से उनका जो काम है जो उनका कांट्रिबूशन है वो कितना है मेरे ख्याल में सबसे पहले तो मैं मुबारक बात देना चाहूंगा उनकी जशन पैदाईश जिर लोगों ने और्गनाईज किया है उन सब को और ये सिर्फ अपनी तरफ से नहीं बलके इंदोस्तानी साइंस्टानों की ख्यालत की अकासी कर रहा हूंगा मैं अगर मैं कहूंगा क्यूंकि दुनिया के सिर्फ यूके में जो एक सर्वे हुआ था उसमें वो पचास लोगों के अंदर थे जो यूके के सबसे बड़े शहरी माने जाते हैं वो सिर्फ यूके की बात नहीं मेरे ख्याल में दुनिया में अगर चुनना पड़े आज की दौर में हमें 20 वी सदी और 21 वी सदी के बड़े आदमियों को बड़े दिमागों को तो उनमें स्टीवन हॉकिन्स का नाम उपर आएगा और बहुत उपर आएगा उन से ज़्यादा इस वकद मशूर कोई साइंस ना नहीं है मेरे ख्याल में आपको क्या लगता है क्या उसकी एक वज़े ये भी है कि जो मुश्किल साइंसी कॉंसेप्स ये नजरियात होते हैं उनको वो आसान लफ़ों में बयान कर देते हैं समझा देते हैं इस इंट्र्व नहीं होते ये धर्याक करने उनकी नजर में उनकी सबसे बढ़ी एकमपलिश्मेंट है सबसे बड़ा कमपलिश्मेंट जाहर है एक साइंस ना की नजर से देखें तो बहा है लेकिं उनकी पहली किताब जो सबसे जदा मशूर हुई है बीफ is este seven time वो इतनी मुश्किल किताब है कि जादतर लोगों ने वो पूरी तरह से पढ़ ही नहीं है मेरे ख्याल में लेकिन ये बात जरूर है कि उस किताब ने जो तहलका मचाया पूरी दुनिया में उसने साइंस को जिन्दगी का एक हिस्सा बनाने की जो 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 उसके लिए जहनों को तयार कर दिया उस किताब ने ये किया कि आम आदमी भी समझ सकता है साइंस को ये उसके शुरू के 20 कम से कम पेजिज़ जो है वो तो कमाल के लिखे हुए पेजिज़ जो मुश्किल नहीं है लेकिन जतनी मुश्किल वो किताब है वो बाद में आसान हो गई अगर दिखा जाए वो 21 साल के थे जब उनकी सहत खराब होने लगी डॉक्टर ने का दो तीन साल से ज़्यादा वो जिन्दा नहीं रहेंगे पिच्छतर साल के वो हो गए हैं उन्होंने अपनी माज़ूरी को कभी मजबूरी नहीं बनने दिया और दोनों चीजें मुझे लगता है कि किसी बड़े मिराकल से कम नहीं है एक जादू से कम नहीं है जो इन्सान ने करके दिखाया है कि वो आज भी जिन्दा हैं दूसरी तरफ ये भी जादू कम नहीं है कि उनका दिमाग बहतरीन दिमागों में दुनिया के शामिल है जिसम ने साथ चोड़ा लेकिन दिमाग ह ने साथ नहीं चोड़ा और इस तरह से वो दोनों हिसाब से आम आदमी के लिए भी और साइन्टिस्स के लिए भी उनकी बैटी सही कह रही हैं कि वो मशल रहा हैं, बिल्कुल किस तरह से जिंडा रहने की चाह और खाली जिंडा रहने की चाह नहीं बलके बेहतरीं काम करने की बेहतरीं साइंस करने की चाह सबसे ज्यादा मुशकिल एरिया में साइंस की काम कर रहे थे जिसको हम Big Bang Theory कहते है तिली से बिलकुल तो दिली से गोहर रजा साब हमसे बात करने का बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया बहुत आई अब दीगर रहे मौज़वाद पर एक नज़र डालते हैं इतली की हुकूमत ने खबरदार किया है कि अगर यूर्पी यूनियन के दीगर मुमालिक ने तारकीने वतन के मसले से निमटने के लिए मजीद इख्तामात नहीं किये तो इतली लिबिया से कश्टियों में बैठ कर खैर कानूनी तरीके से आने वाले तारकीने वतन के लिए अपनी बंदर गाहें बंद करतेगा रामी रहीम की रिपोर्ट पेश कर रहे हैं अत्हर काजमी समंदर में तारकीने वतन को डूबने से बचाना एक मुश्किल काम है कश्टि के डूबने पर लोग अपनी जान बचाने के लिए इमदादी कारकुनों की कश्टि पर चड़ने की कोशिश कर रहे हैं जिसकी वज़ा से सूरते हाल इमदादी कारकुनों के काबू से बाहर हो सकती है इस वाके में एक शक्स डूब गया था इन में से अक्सर लोगों का तालुक अफरीका और एशिया के मुख्तलिफ मुमालिक से है ये लोग जंगों और गुर्बत के बाइस अपना घर बार छोड़ने पर मजबूर होते हैं ये कश्टियां लिबिया से अपने सफर का आगास करती हैं जहां जंग के बाइस हकूमती अमलदारी ना होने के बराबर है इन कश्टियों में गुनजाश से ज्यादा लोगों को बठाया जाता है हम फलाही तन्जीम डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की इमदादी कश्टी पर हैं अब तक वो 600 से ज्यादा लोगों को बचा चुके हैं और मजीद लोगों को अभी इस कश्टी पर सवार किया जा रहा है इन में मर्द, बच्चे, औरतें सब शामिल हैं उन्हों ने अपनी जान को खत्रे में डाल कर ये सफर किया है खालिद का तालुक शाम से है और उनका कहना है कि वो जंग के बाइस अपना मुल्क छोड़ कर आए हैं अपने सफर के बारे में वो कहते हैं आपको मालूम है कि आप इस सफर के दौरान या तो मर जाएंगे या बच जाएंगे यकिनां मरने का ख़चा ज्यादा है इटली की हकूमत की जानिब से रेस्क्यू मिशन को बंद किये जाने के बाद अब फलाही तन्जीमें ये काम कर रही हैं जोर्पी यूनिन की टीमें भी काम कर रही हैं लेकिन उनका बन्यादी मकसद गैर कानूनी नकलो हरकत को रोकना और देशितगर्दी के खत्रे से निमटना है हम एक पेचीदा सुरतहाल में भसे हुए हैं ये मसले का हल नहीं है लेकिन अगर हमने काम बंद किया तो मजीद हलाकते हो सकती है अगर्चे एक वामे मताहिदा ने भी इस बारे में अपनी तश्वीश का इजहार किया है लेकिन इटली की हकूमत यूर्पी यूनियन से मजीद मदद मांग रही है और उन्होंने खबरदार किया है कि वो अपनी बंदर गाहें तारकीन वतन के लिए बंद कर सकते हैं इसरेल में मोदी के शांदार इस्तिखबाल की तैयारियां और शाह सल्मान की तारीफ में हदें पार करने पर कॉलम निगार मौतल इन खबरों को आप खूप पढ़ रहे हैं आप बीबीसी उर्दू का प्रोग्राम सेर्बीन देख रहे हैं प्रोग्राम में आगे चलकर देखिएगा कि लंदन के मेर सादेख खान बरतानिया में रहने वाले मसल्मानों के मसायल की बारे में क्या कहते हैं और बहरे हिंद में वाके रियूनियन नामी अफरीकी जजीरे में तेरने वालों और सर्फिंग करने वालों पर क्यों पाबंदी आयद की गई है गप्रभद पर सहीं जजीरे में एकता रियून वालों झाओ लोयूनियन पर इंह alerts दोब रियूनियूनिया हिंद में वालों जह पर गालों और सक्थम आयिदा हिंद में आया हिंदारी की अभ Aww और संटम पर कुछ आफदी जखने टर क्यों आपना हिंदाति खोट्यरे में दस झाल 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 झाल